Hello guys, welcome back to our channel shikshadeep. आज के इस वीडियो लेक्चर में अपन बात करेंगे अपने कल के पेपर बीएससी पार्ट सेकंड के पेपर बॉटनी का जो पेपर है molecular biology and biotechnology. इसके अपने 4 यूनिट हैं। 4 यूनिट में जो जो पॉसिबल क्वेश्चंस अपने बन सकते हैं उस पर बात करेंगे अपन आज। और पॉसिबल क्वेश्चंस ये हैं, आपको 2 क्वेश्चंस मिलेंगे और मैं डेफिनेटली जो ये वीडियो है इससे मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि एक क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा हर यूनिट से, जिससे कि आप अच्छे मार्क्स गेन कर पाओगे। तो सबसे पहले अपन मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे, उसके बाद अपन क्वेश्चन देखेंगे। तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि जो 9 क्वेश्चन छोटे वाले आएंगे, very short question आएंगे आपके पेपर के स्टार्टिंग में, ये आएंगे आपके 9 क्वेश्चन आएंगे जो कि हर क्वेश्चन 1 मार्क्स का होगा आपके। तो आपके 9 मार्क्स वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर आपके आएंगे 4 यूनिट्स जिसमें आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। 4 यूनिट मतलब एक क्वेश्चन जो आपका होगा, एक क्वेश्चन होगा वो होगा 6 मार्क्स का। इसमें आपको चॉइस मिलेगी, इंटरनल चॉइस मिलेगी इन क्वेश्चंस में। 6 मार्क्स का क्वेश्चन होगा तो 6 × 4 24 मार्क्स आपके ये हो गए। तो 9 + 24 = 33 मार्क्स का आपका 33 मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। तो अपन देखिए कि 9 मार्क्स अगर ये एक ही क्वेश्चन पूछा जाए, मतलब एक क्वेश्चन 1 नंबर का हो सकता है या फिर 18 क्वेश्चन आपको दिए जा सकते हैं जो हाफ हाफ नंबर का, हाफ हाफ नंबर के 18 क्वेश्चन, तो आपके 9 मार्क्स उससे बन जाएंगे। तो 24 नंबर में अपने को कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से क्वेश्चंस पिछले साल आए हुए हैं वो अपन डिस्कस करेंगे, क्योंकि पिछले साल वाले क्वेश्चंस रिपीट नहीं होंगे, इसलिए आप पिछले साल वाले क्वेश्चंस को छोड़ सकते हो। उसमें से एक क्वेश्चन मुश्किल से आता है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन आने की चांस है। तो चलिए शुरू करते हैं unit number first. Unit number first में बात करें डीएनए रेप्लिकेशन है इन प्रोकैरियोट्स। फिर सेकंड है डीएनए डैमेज एंड रिपेयर। इसमें ही और में मैंने आपको क्वेश्चन दिया है आरएनए प्राइमर, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स। इनमें से एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, चाहे ये मिल जाए और ये मिल जाए, मतलब ये वाला इसमें से ये दोनों आपको मिल जाए, ऐसे आपको करके एक क्वेश्चन इसमें से मिलेगा। और सेकंड क्वेश्चन आप चाहो तो मतलब वो अपने को क्यों तैयार करना है, वो बाहर से भी हो सकता है। सेकंड क्वेश्चन अपने को एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है जो कि आपके 6 मार्क्स गेन करेगा।
तो इसमें से इन चार में से आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा। तो ये चार क्वेश्चन आपको यूनिट फर्स्ट से पढ़ने हैं। यूनिट सेकंड की बात करें, translation in eukaryotes, RNA processing और positive and negative control of lac operon. आप यहाँ ट्रांसलेशन के साथ ट्रांसक्रिप्शन भी पढ़ जाएं, अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो यहाँ ट्रांसक्रिप्शन भी पढ़ जाएं, क्योंकि ये डाउट है ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन में। ट्रांसलेशन काफी बार रिपीट हो चुका है और पिछले साल भी ये आया था, पर ये कंटिन्यूस रिपीट हो रहा है, तो इसके चांस भी हैं। और इस बार अगर रिपीट करके ना दे तो ट्रांसक्रिप्शन आपको दे सकता है, तो आप दोनों ही पढ़ के जाएं। और आप RNA processing, positive and negative control of lac operon, ये आपको यूनिट सेकंड से पढ़ के जाना है, ओनली फॉर 3 क्वेश्चन है। यूनिट थर्ड में अपन बात करें tissue culture and its application, anther culture, embryo culture and its application. ये वाले तीन क्वेश्चन आपको यूनिट थर्ड से पढ़ के जाने हैं, जो कि आपके 6 मार्क्स का क्वेश्चन इन तीनों में से आ जाएगा। यूनिट फोर्थ की बात करें, application of biotechnology and transgenic plant, PCR, polymer chain reaction और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। यहाँ पर आप डीएनए फिंगरप्रिंटिंग और जोड़ लो, ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। पिछली बार आपके क्वेश्चन आया था कि किन्हीं 5 में से 2 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने थे, तो जिसमें से आपके दे रखा था, जैसे पीसीआर दे रखा था, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग दे रखा था, प्लाज्मिड एज क्लोनिंग वेक्टर दे रखा था, सीडीएनए लाइब्रेरी दे रखा था, तो ऐसे करके थे। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पिछली बार भी था, इस बार भी इंपॉर्टेंट है, आप इसको पढ़ के जाओ। ये 4 यूनिट्स हो गई, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो unit wise, unit first, unit second, third and unit fourth. अब मैं एक बार आपको क्वेश्चंस बता दूं कि आपको कौन कौन से क्वेश्चन नहीं पढ़ने हैं। अगर कुछ स्टूडेंट उनको पढ़ के गलती कर रहे हैं तो उनकी सबसे बड़ी भूल है वो, क्योंकि पिछली बार जो क्वेश्चन आ चुके वो रिपीट नहीं होंगे। तो यूनिट फर्स्ट से अपने क्वेश्चन थे, सबसे पहले बात कर लें यूनिट फर्स्ट में कौन कौन से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जो अपने लास्ट ईयर का पेपर हुआ था बोटनी का। जैसे आपके पिछली बार क्वेश्चन थे, फर्स्ट क्वेश्चन था describe the Meselson Stahl experiment regarding DNA replication. और इसमें इंटरनल चॉइस आई हुई थी, मतलब आंतरिक इसमें आप चॉइस कर सकते थे कि आपको फर्स्ट करना है या सेकंड। सेकंड में आपको दे रखा था शॉर्ट नोट्स लिखने थे, ए और बी दो क्वेश्चन थे, Watson and Crick model, Watson और क्रिक का मॉडल, डीएनए वाला जो इन्होंने मॉडल दिया था वो, और न्यूक्लियोसोम मॉडल। तो ये पिछले ईयर के क्वेश्चन है यूनिट फर्स्ट से, ये नहीं पढ़ने हैं आपको। और यूनिट सेकंड से जो क्वेश्चन आए थे पिछले साल, यूनिट सेकंड से जो क्वेश्चन आए थे, तो सबसे पहले क्वेश्चन था प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन की प्रोसेस एक्सप्लेन करनी थी इस क्वेश्चन में, और आपको चॉइस में दिया गया था। चॉइस में आपके पास क्वेश्चन था write a note on the regulation of lac operon. Unit third से आपके पास क्वेश्चन थे, यूनिट थर्ड से आपके पास क्वेश्चन थे detailed note on micropropagation, और आपके पास चॉइस में इसके साथ था write a detailed account of anther culture. और आपकी यूनिट फिफ्थ से क्वेश्चन, यूनिट फोर्थ से आपके पास क्वेश्चन थे। आपको कोई 2 क्वेश्चंस इसमें से अटेम्प्ट करने थे, एनी 2। तो आपके पास 5 क्वेश्चंस इसमें दिए गए थे। cDNA library, DNA fingerprinting और प्लाज्मिड एज क्लोनिंग वेक्टर और PCR। 4 ही थे इसमें से, कोई आपको 2 करने थे। तो इस बार भी PCR और DNA fingerprinting आपके इंपॉर्टेंट है। PCR और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग आपके इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चंस आपको देख लो, ये क्वेश्चंस आपको इस बार पढ़ के नहीं जाने हैं क्योंकि ये पिछले क्वेश्चंस पिछले पेपर में आपके पूछ लिए गए हैं। इस बार आपको इसके अलावा जो क्वेश्चन है वो पढ़ के जाने हैं जो मैंने आपको बताए हैं। So like, share and subscribe this video और best of luck for your exams. Okay, bye.